को मोड़ना है तो वहाँ पर हमने एक बैंड लगा दिया है और यहाँ से हमको एक पाइप लगाना है उस बैंड तक, ठीक है। तो क्या करेंगे, इतने पाइप को हम आरी से कटिंग कर लेंगे, ठीक है। हमारे स्टील के बोर्ड लगते हैं, लोहे के बोर्ड लगते हैं, उसको आपको दीवार से आठ एम एम बाहर रखना है, ठीक है।
हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? मैं हूं तो आप देखें Electrician। सो गाइस, तो आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि house wiring में आपको pipe fitting kaise करना है। house wiring mein pipe fitting karne ka dusra tarika बताने वाले हैं, जिससे कि आप लोग बिल्कुल आसानी से house wiring mein pipe fitting कर सकते हैं। बहुत सारे इलेक्ट्रीशियन काफ़ी ज़्यादा गलतियाँ करते हैं, जिसके कारण उनका सारा वर्क बर्बाद हो जाता है और उनको पैसे भी नहीं मिलते हैं। तो प्लीज़ हमारी वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, क्योंकि आप लोगों को ऐसे इलेक्ट्रिक वीडियो मिलती रहेंगी। चलिए गाइस, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं।
सो गाइस, तो आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हमने झिझरी को कटिंग कर दिया है और यहाँ पर हमने pipe fitting का कार्य शुरू कर दिया, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बिल्कुल सही तरीका बताने वाले हैं कि आपको दीवार में pipe fitting kaise करना है, जिससे कि आप लोग कहीं पर भी वर्क कर सकें और पैसे कमा सकते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम यहाँ पर pipe fitting कर रहे हैं, तो वहाँ पर हमारा हमको पाइप को मोड़ना है, तो वहाँ पर हमने एक बैंड लगा दिया है और यहाँ से हमको एक पाइप लगाना है उस बैंड तक, ठीक है। तो क्या करेंगे, इतने पाइप को हम आरी से कटिंग कर लेंगे, ठीक है। हमको जहाँ पर फिटिंग करना है, जहाँ पर हमको जितना पाइप कटिंग करना है हम उतना नाप लेंगे। उसके बाद अपने पाइप को आरी से कटिंग कर लेंगे। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर हम अपने पाइप को आरी से कटिंग कर रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही आपको फिटिंग करना है पाइप, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने अपने एक डिब्बे से बैंड तक की पाइप कटिंग कर लिया है। अब क्या करना है कि अब इसको फटाफट से लगा देना अपने बैंड में, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हैं कि हमने अपने बैंड में लगा दिया है और यहाँ पर हमारा pipe fitting हो चुका है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है पाइप को रोकने के लिए, तो पाइप को रोकने के लिए यहाँ पर जो हमारा वाल कटिंग हुआ था, जो हमारी ईंटें थी छोटी-छोटी, उसको हमको ठोक देना पाइप के बगल में, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं पाइप के बगल में हम उसी ईंटों को ठोक रहे हैं और उससे हमारा पाइप बिल्कुल आसानी से रुक जाता है और हमारा पाइप हिलता भी नहीं, ठीक है। अगर आप लोग को ये तरीका नहीं पसंद है और आप लोग इससे नहीं वर्क कर पाते तो हमारे पास एक और तरीका है, जिससे कि आप लोग दीवार में पाइप को रोक सकते हैं बिल्कुल आसानी से, ठीक है। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको छोटे-छोटे कीले लाने हैं, जो कि आप लोग देख सकते हैं हमारे पास डेढ़ इंची कीले हैं, एक डेढ़ इंची आपको कीले लाना है। उसके बाद आपको क्या करना है कि जो हमारा सरिया बांधने वाला वायर आता है, जो लोहे का वायर आता है, उसको आपको एक एक बित्ते का कटिंग कर लेना है, ठीक है। मतलब कि जो है जितना हमारा मोटा पाइप होता है, ऐसा आपको कटिंग करना है कि हमारा इसमें पाइप बंध जाए, ठीक है। उसी वायर को आपको क्या करना है कि कीले के बीचों बीच में बांध देना। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर इसको हमने ऐसे बना लिया है। इसी प्रकार आपको सभी वायर जितने हमने यहाँ पर कटिंग किया है, आपको जितना कटिंग करना कटिंग कर सकते हैं और आपको इस प्रकार कीले में बांध देना है, ठीक है। अभी आपको और बना के दिखा देते हैं।
आपको एक वायर लेना है और एक कीला लेना है। ये कीले के बीचों बीच में इस वायर को लगा देना है और घुमा देना है दो तीन बार। उसके बाद आपको बताते हैं क्या करना है। इस चीज़ को हम लगाएंगे अपनी झिझियों के बीच में, जहाँ पर हमने वाल कटिंग किया है इसको बीच में ठोक देंगे। उसके बाद जब अपने अपने इस पाइप को लगाएंगे तो उसके बाद में इसी वायर से अपने पाइप को बांध देंगे और हमारा पाइप बिल्कुल आसानी से रुक जाएगा, ठीक है। आप चलिए आपको इसको लगा कर दिखाते हैं, क्योंकि आप लोग ऐसे समझ में नहीं आएगा। तो आपको सबसे पहले इसको लगा देना जहाँ पर हमने झिझी कटिंग किया। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर हमने pipe fitting करके इसी से एकदम पाइप को रोक दिया है और आप लोग देखते हैं कि हमारा पाइप जरा सा भी हिल नहीं रहा और अच्छे से रुका हुआ, ठीक है। और आप लोग को दिखाते हैं तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं यहाँ पर हमने pipe fitting कर दिया है और हमारा ये जितना पाइप रुका हुआ है सब इसी से रुका हुआ है और पाइप हमारा ज़रा सा भी नहीं हिलता, ठीक है। अब चलिए आगे का pipe fitting करते हैं और आप लोग को इसको रोक के दिखाते हैं, ठीक है। अगर हम पाइप को लगाते हैं उसके बाद जो हमारा कीला बीच में लगा होता है उसी से पाइप को बांध देते हैं, ठीक है। हमने उस जो कीले को हमने पहले आप लोग दिखाया था उसको हमने पहले ठोक दिया है जहाँ पर हमारी वाल कटिंग हुई है। उसके बाद आपको pipe fitting करना है। उसके बाद आपको जहाँ जहाँ पर हमने ठोका है उसी स्थान पे आपको बांध देना है अच्छे से। जैसा कि आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर हमने एक कीले को लगा दिया है। आप अपने उसी लोहे वाले वायर से अपने पाइप को बांध देंगे और हमारा पाइप जरा सा जरा सा भी नहीं हिलेगा। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर हमने अच्छे से घुमा के बांध दिया है। अब हमारा बिल्कुल आसानी से यहाँ पर रुका हुआ पाइप, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। अब चलिए अपना वर्क आगे का शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं कि हमारा एक सिक्स मॉडल का बोर्ड है और यहाँ पर हम ऊपर pipe fitting कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर आप लोग चाहें तो दोनों तरीके आजमा सकते हैं। अगर आपको वो वायर बांध के पाइप रोकना है तो आप लोग उस तरीके से आजमा सकते हैं। अगर आपके पास वायर नहीं है और कीले नहीं है तो आप लोग जो झिझी कटिंग के बाद जो ईंटें निकलती छोटी छोटी उसको लगाकर आप लोग पाइप रोक सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर आपको जैसे pipe fitting जहाँ पर हो रही है, अगर वहाँ पर pipe fitting होने के बाद अगर जो है जो प्लास्टर होता है वो काफ़ी दिनों के बाद होने वाला है तो आपको जो है अच्छे से वायर से बांध देना, ठीक है। जो हमने पहले वाला तरीका बताया जिससे हमने जो कीले ठोंक कर बांधने वाला बताया वो आप लोग आजमा सकते हैं। अगर एक दो दिन में जो प्लास्टर होने वाला है तो आप लोग इस तरीके को आजमा सकते हैं, क्योंकि एक दो दिन के बाद रहती है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है और अच्छे से हमारा रुका रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे ये भी काफ़ी टाइम तक रुका रहता है, बट अगर कोई इसमें छेड़खानी करता है तो हमारा सारा पाइपलाइन जो बाहर आ जाता है और उसमें प्रॉब्लम होती है तो हमको फिर से pipe fitting करना पड़ता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारा ये इतना pipe fitting हो चुका है बिल्कुल आसानी से और आपको ऐसे pipe fitting करना है, ठीक है। आपको जहाँ पर जो चीज़ लगाना उसी हिसाब से आपको पाइप को कटिंग करना है। उसके बाद आपको पाइप को फिटिंग कर देना है, ठीक है। या आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर हमारी pipe fitting बिल्कुल आसानी से हो चुकी। अब हमको आगे की अपनी pipe fitting करना है और pipe fitting करने से पहले आप लोग को एक बात बिल्कुल और ध्यान से बता देते हैं कि जो हमारे दीवार में जो बोर्ड लगते हैं, जो हमारे स्टील के बोर्ड लगते हैं, लोहे के बोर्ड लगते हैं, उसको आपको दीवार से आठ एम एम बाहर रखना है, ठीक है। अगर आप लोग चाहें तो दीवार का बिल्कुल अंदर रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दीवार से बाहर नहीं निकलना चाहिए। बट अगर झिर्री कटिंग ज़्यादा नहीं हुई है तो आपको दीवार से आठ एम एम बाहर निकालना है, ठीक है। आठ एम एम से बाहर आपको बोर्ड नहीं निकालना, नहीं तो वो जो प्लास्टर होगा तो उसके बाद हमारा ऊपर ही बोर्ड दिखेगा। फिर आपको जो ऊपर जो वायरिंग प्लेट होती है, जो जिसे जो हमारा स्विच बोर्ड होता है, उसको लगाने में आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होने लगेगी, ठीक है। तो आपको ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना है। और जो हमारा झिर्री कटिंग होता है उसी टाइम आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं। तो आप लोग देख सकते हैं कि जो हमारा यहाँ पर वर्क हो रहा है एकदम अच्छे से वर्क हो रहा है, यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब हमारी वाल कटिंग हो रही थी तो हमने यहाँ पर जो वाल कटिंग करवाई थी हमने पच्चीस एम से ज़्यादा करवाई थी, ताकि हमारा जो pipe fitting होता है वो एकदम अच्छे से हमारा हो जाए, कोई दिक्कत ना हो। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारा सारा पाइप एकदम अच्छे से फिटिंग हो रहा है, कोई भी प्रॉब्लम इसमें नहीं हो रही है, ठीक है। तो आपको जब वाल कटिंग करवाना तो बिल्कुल ध्यान रखना है कि जो हमारा बोर्ड होता है वहाँ पर ज़्यादा कटिंग करवाना, ताकि हमारा बोर्ड एकदम अच्छे से बैठ जाए और दीवार से सिर्फ आठ एम एम बाहर होना चाहिए और जो हमारा pipe fitting होता है वो भी एकदम अच्छे से हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमने अपने पाइप को लगा दिया। उसके बाद हम यहाँ पर जो ईंट से ठोक रहे हैं और हमारा पाइप बिल्कुल आसानी से यहाँ पर रुक चुका है, कोई भी दिक्कत परेशानी यहाँ पर नहीं है। और यहाँ पर भी हमारी डिब्बी भी लगी है। तो आपको ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखना है, जहाँ पर जो आपको लगवाना है या आपके घर मालिक ने जहाँ पर जो चीज़ लगवाने को बोला है वहीं पर आपको वो स्थान लगाना है, ठीक है। जैसा कि आप लोग देखते हैं कि यहाँ पर हमारी डिब्बी लगी है और यहाँ से हमने pipe fitting कर दिया, एक डिब्बी हमारी यहाँ पर भी लगी है, ठीक है। उसके बाद हमारे इसमें नीचे बोर्ड भी लगे हुए भी आपको दिखाते हैं। तो आपको घर मालिक से सलाह ले लेना वाल कटिंग करवाने से पहले कि कौन सा सामान हमारा कहाँ पर लगना चाहिए, अगर वो जहाँ पर बताता है आपको उसी हिसाब से लगाना पड़ेगा, ठीक है। जैसा कि आप लोग देखते हैं यहाँ पर हमारी pipe fitting हो रही है, तो इसको भी फटाफट से pipe fitting करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कि हमारा pipe fitting कैसे हुआ, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं जहाँ जहाँ पर हमने वाल कटिंग करवा दी है और जितना पाइप हमारा लग रहा है, तो अगर आप लोग चाहें तो आप लोग फीते से नाप सकते हैं। अगर आप लोगों को अनुभव नहीं है तो आप लोग फीते से नाप कर पाइप जो है कटिंग कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग को अनुभव है कि हमारा कितना पाइप लगेगा तो आप लोग ऐसे अंदाजे से पाइप कटिंग कर सकते हैं, जिससे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारा पाइप बिल्कुल आसानी से फिटिंग हो चुका है और हमको बस नीचे का pipe fitting करना है और अच्छे से हमारा फिटिंग हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ऐसे pipe fitting करना कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पर हम नीचे वाला pipe fitting जल्दी से कर देते हैं, फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोग देखते हैं हमारा पाइप बिल्कुल आसानी से यहाँ पर रुक रहा है और हमारा यहाँ पर सारा वर्क कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि आप लोग देखते हैं कि हमारे सारे हाउस में यहाँ पर pipe fitting कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पर ऐसे pipe fitting करना है, कोई भी दिक्कत परेशानी आपको नहीं है, ठीक है। जैसे कि आप लोग देखते हैं हमारे सारे बोर्ड भी लग चुके हैं। अगर आपके उनमें कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर टाइप कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता है दीवार में pipe fitting करना तो आप लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें। और जो लोग house wiring का वर्क सीख रहे हैं वो लोग प्लीज़ इस वीडियो को समझे देखें, ताकि आप लोग को जानकारी हो सके और आप लोग house wiring करके पैसे कमा सकते हैं। और अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, क्योंकि आप लोग को ऐसे इलेक्ट्रिक वीडियो मिलती रहेंगी। कोई भी क्वेश्चन हो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर टाइप करें। बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स, जय हिंद।